नमस्कार दोस्तों, मैं हूं गौरव और आप देख रहे हैं Market Report. दोस्तों, अभी आपकी स्क्रीन पे ये, ये चार्ट है Crude Oil का <clears throat> और इसमें लास्ट ट्रेडिंग सेशन में जिस तरीके की मूवमेंट रही उसको लेकर हम बात करेंगे और फिर हम बात करेंगे क्या सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल हमें Crude Oil में नज़र आ रहे हैं और उनको देखते हुए जिस तरीके से लास्ट कुछ टाइम से एक ट्रेडिंग चल रही थी उनको देखते हुए हमारा आगे का व्यू कैसा है। देखिए, हमने लास्ट ट्रेडिंग सेशंस में ये चीज़ ऑब्ज़र्व करी है कि Crude Oil जो था वो काफ़ी टाइम से एक रेंज में ट्रेड कर रहा था। कल बिल्कुल मंथली क्लोजिंग हुई है। मंथली क्लोजिंग होने से पहले कल और परसों इसने दो दिन कुछ एक मूवमेंट दिखाने की कोशिश करी है, एक ये कोशिश करी है कि आगे का ट्रेंड कैसा हो सकता है। ठीक है, मैं देखिए जब तक मार्केट एक बहुत नैरो रेंज में ट्रेड करता है तब तक ना तो वीडियो बनाने का कोई बेनिफिट है और ना ही उस चीज़ को एक्सप्लेन करने का कोई बेनिफिट है कि उसके उसमें आप बाइंग करें सेलिंग करें। जब मार्केट कंसोलिडेट होता रहता है तो आपको सिर्फ एक काम करना चाहिए, मार्केट को अवॉइड करना चाहिए, या फिर मैक्सिमम आप ये कर सकते हैं कि उस रेंज के नीचे आप स्टॉप लॉस लगा सकते हैं ख़रीदने का। मतलब अगर आप, आप मार्केट को इन बिटवीन कहीं भी ख़रीद लीजिए। देखिए जैसे ये इस तरीके का मार्केट है, मान लेते हैं कि एक रेंज में ट्रेड कर रहा है, आप यहाँ पर ख़रीदिए या बेचिए, प्लस करिए या माइनस करिए। माइनस करा है तो आप यहाँ पर अपना स्टॉप लॉस लगा दीजिए, मतलब मैक्सिमम ये चीज़ कर सकते हैं। और प्लस किया है तो आप यहाँ पर अपना स्टॉप लॉस लगा दीजिए। यही एक चीज़ आप कर सकते हैं। पर जब तक वो कंसोलिडेट होता रहेगा आप उस पोजीशन से भी बाहर अगर आते हैं तो भी गलत है, नहीं आते हैं तो भी गलत है। आपने एंट्री गलत ली थी क्योंकि, तो ये कंसोलिडेशन का टाइम आपको इसलिए अवॉइड करना चाहिए। तो आइए चलते हैं पाँच मिनट के टाइम फ्रेम से शुरू करते हैं। देखिए यहाँ मार्केट ओपन हुआ, मार्केट ने ओपन होते ही एक रेंज में अपने आप को बना के रखा जिसमें थोड़ी सी अपसाइड आई, मार्केट ने करेक्शन करेक्ट होने की कोशिश करी, पर यहाँ पर इसे एक सपोर्ट मिला और मार्केट धीरे धीरे, बहुत ही धीरे धीरे, कोई इसमें आपको ऐसी एक तेज़ी नज़र नहीं आएगी, मार्केट ऊपर की तरफ चलता चला गया और टू नाइन डबल थ्री पे आकर इसने, ये भी मेरे ख्याल से एक बग आया हुआ है एप्लीकेशन में, एक जगह टू नाइन डबल थ्री दिखा रहा है, इससे थोड़े बड़े टाइम फ्रेम में टू नाइन थ्री फाइव दिखा रहा है। अभी देखिए, ओ सॉरी टू नाइन थ्री सिक्स दिखा रहा है, इससे बड़े जो टाइम फ्रेम है उन सब में टू नाइन फोर फाइव दिखा रहा है। अब एप्लीकेशन में क्या बग आया पता नहीं मुझे क्या चीज़ है, खैर बहुत बड़ा डिफरेंस नहीं है, तो हम इस चीज़ को कंसिडर करके भी चार्ट्स पे बात कर सकते हैं। यहाँ पर देखते हैं मार्केट गैप डाउन ओपनिंग हुई थी, ऊपर के लेवल्स पे सस्टेन करता रहा, गैप डाउन ओपनिंग मार्केट यहाँ सस्टेन करता रहा, पर सडनली हमने एक करेक्शन देखी, एक स्पीडी करेक्शन देखी, एक शार्प करेक्शन देखी मार्केट में। नीचे के लेवल्स पे मार्केट आया, यहाँ से मार्केट थोड़ा ऊपर जाने की कोशिश करा, ये नेक्स्ट डे हमने एक और करेक्शन देखी, पर ये यहाँ से धीरे धीरे ऊपर की साइड आता चला गया और मार्केट यहाँ पर आकर बंद हो गया। आइए चलते हैं एक घंटे की तरफ। दोस्तों वीडियो को पूरा देखना, और ये मैं आपको इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि कुछ चीज़ें हैं आप इसमें जो मैं आपको बताना चाह रहा हूँ। मार्केट में एक ट्रेंड ऊपर की तरफ आया था, ऊपर की तरफ ये होल्ड नहीं किया करेक्शन, और उसके बाद से ये पूरी की पूरी जो रेंज थी ये एक कंसोलिडेशन फेज़ में रही। इस रेंज को इसने ब्रेक करा, नीचे एक शार्प करेक्शन हमने देखी, मार्केट धीरे धीरे ऊपर की तरफ बढ़ने की कोशिश कर रहा है। 2945 इसका लास्ट ट्रेडिंग प्राइस है। और थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, चार घंटे की तरफ हम चलते हैं। देखिए यहाँ पर इन लेवल्स पे हमने एक और कंसोलिडेशन देखी और यहाँ के बाद जब इसमें करेक्शन आई थी तो मार्केट काफ़ी नीचे तक आ गया था। टू सिक्स नाइन ज़ीरो के आसपास तक के इसने कुछ लेवल्स दिखाए थे। वहाँ से मार्केट में एक और बाइंग आई, थ्री थाउजेंड के ऊपर सस्टेन करने की कोशिश करी, पर बहुत अच्छे से नहीं रुक पाया मार्केट ऊपर। उसके बाद ये सारा का सारा सेशन कुछ दिनों का है ये, <coughs> हमने एक बहुत ही एक नैरो रेंज में एक साइडवेज अपवर्ड ट्रेंड हमने देखा। जब मार्केट बहुत ही एक इस तरीके का ट्रेंड होता है, या तो वो बाद में एकदम से ऊपर की तरफ मूव कर जाएगा या इस लाइन को ब्रेक करती ही एकदम से गिर जाएगा। बिल्कुल यही यहाँ पर हमने देखा, मार्केट ने जैसे ही इस लाइन को ब्रेक करा एक शार्प करेक्शन देखने को हमें मिली और उसके बाद मार्केट यहाँ से थोड़ा सा एक बाउंस बैक करने की कोशिश कर रहा है। इस तरीके का भी व्यू हमें नज़र आ रहा है। डेली चार्ट्स पर चलते हैं। डेली चार्ट्स पर दोस्तों यहाँ से जब भी इसमें एक ट्रेंड ऊपर की तरफ बन रहा था और धीरे धीरे मार्केट ने अपने आप को इस पूरी रेंज में तीन महीने तक आ, रोक के रखा। उसके बाद एक करेक्शन आई, थोड़ा सा एक बाउंस आया। अब वापस हम थोड़ा सा एक, एक इसी तरीके का एक पार्ट देख रहे हैं कि मार्केट में कुछ रेंज नहीं है, कोई डायरेक्शन नहीं है। टू नाइन वन ज़ीरो पे इसने अपनी कल क्लोजिंग कर दी। अब देखते हैं आगे आज का व्यू कैसा हो सकता है। दोस्तों वापस चलते हैं हम एक घंटे की तरफ। देखिए सबसे पहली चीज़, Crude Oil में जितने ट्रेड्स अभी तक कुछ बन पा रहे हैं तो वो सारे के सारे एक पोजिशनल व्यू को लेकर बन रहे हैं। उसमें ऐसा नहीं है कि मार्केट में हम कुछ इंट्राडे बेसिस पर कुछ कर पाएँ।
जो last to last trading session था, मतलब परसों का जो ट्रेडिंग सेशन था, उसमें हमने ज़रूर देखा, बिल्कुल एंड में ये करेक्शन आपके आपके सामने है। ये जो करेक्शन हमने देखी ये ज़रूर इस तरीके की थी कि मार्केट में एक डाउन साइड एकदम से आ गई थी, वो एक अच्छा प्राइस हमारे लिए हो सकता था। ठीक है, कल जिस तरीके का व्यू बना, इस पे मार्केट एक एक आ, उस डायरेक्शन में जाने की कोशिश कर रहा है कि जिसके बाद एक व्यू हमारा काफ़ी स्ट्रांग बन पाएगा। देखिए, Crude Oil आने वाले टाइम में मैं एक अच्छी कमोडिटी समझ रहा हूँ ट्रेड करने के लिए। देखिए 2945 मुझे एग्जैक्ट नहीं पता इसका, अगर यही प्राइस है तो ये अपने उस प्राइस के बहुत करीब है जिसके बाद इसमें एक तेज़ी आ सकती है। प्राइस है 2960, इस प्राइस के ऊपर अगर ये होल्ड करता है तो चांसेस ये रहेंगे कि इसमें एक तेज़ी काफ़ी अच्छे से आ सकती है। तो इस प्राइस पे हमारी सबसे पहली नज़र रहेगी। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ जो मैं आपको बताना चाह रहा था वो ये कि देखिए, आप अगर मेरे पिछले वीडियोस देखेंगे क्रूड Crude Oil के, मैंने आपको बताया था Crude Oil में एक पोजिशनल व्यू अप ट्रेंड का है जिसमें हम स्टॉप लॉस 2833 का लेके चल सकते हैं। कल या फिर शायद परसों, ये परसों मेरे ख्याल से कैंडल, हाँ परसों का ही है, 2837 का इसने एक लो लगाया था। ठीक है, बहुत ही स्ट्रॉन्ग सपोर्ट इसे ही काउंट करा जाएगा क्योंकि ये बिल्कुल इसी प्राइस पर इसने लगाया है। यहाँ से मार्केट बाउंस करने की कोशिश कर रहा है। नेक्स्ट इसमें 2960 के ऊपर अगर ये ब्रेक करता है तो Crude Oil में काफ़ी अच्छे बाइंग के चांसेस बन पाएंगे। 2960 के ऊपर आप बाइंग करके आप एक पोजिशनल व्यू अप, अपना बना सकते हैं 2833 का स्टॉप लॉस लेके अगेन। ठीक है, 2960 के ऊपर बाइंग आएगी, आपका स्टॉप लॉस लेवल करीब करीब सवा सौ पॉइंट का तो ज़रूर हो सकता है, पर आप एक उस ट्रेड में आप एंटर करेंगे जो बहुत ही ज़्यादा सेफ और बहुत ही स्ट्रॉन्ग व्यू लेकर आगे को बढ़ेगा। Crude Oil की जो रफ्तार है वो काफ़ी धीरे है, तो मेरे ख्याल से ट्रेडर्स जो है बोर हो जाते हैं। पर आप अगर कंपैरिजन करेंगे किसी भी चीज़ से तो आपके लिए ये ट्रेड आपको जितना प्रॉफिट दे सकता है इतना आ, बाकी वो ट्रेड नहीं दे पाते हैं जिसमें एक हाईली वोलेटाइल एक मार्केट चल रहा है, मार्केट में एकदम से ऊपर आ जाता है, नीचे आ जाता है। तो ये हमारा एक व्यू बना रहेगा। डाउन साइड में जब तक 2833 ब्रेक नहीं होता तब तक आप इसमें डाउन साइड कंसिडर नहीं करेंगे। 2960 ब्रेक होता है तो आप मार्केट में एक अप ट्रेंड का व्यू समझ सकते हैं। पास में ही इसके कुछ रेजिस्टेंस लेवल्स हैं, उनको भी हम इग्नोर नहीं करेंगे, पर टू नाइन सिक्स ज़ीरो के ऊपर अगर मार्केट होल्ड करता है अपने आप को तो कहीं ना कहीं एक स्ट्रेंथ Crude Oil में हमें नज़र आएगी, जिसके ऊपर इसके मार्केट काफ़ी ज़्यादा तेज़ होता हुआ नज़र आएगा। तो नीचे में मैंने आपको लेवल बताया, बाकी सिर्फ यही नहीं है कि मैं आपको स्टॉप लॉस जो है वो इसका वो टू एट डबल थ्री का बता रहा हूँ, ये मैं बता रहा हूँ आपको पोजिशनल व्यू लेके कि मार्केट यहाँ से एक ऊपर की तरफ बढ़ता रहता है और पोजिशनल व्यू में टू एट डबल थ्री अगर ये ब्रेक करेगा तो इसमें एक डाउन साइड का एक सिनेरियो बन सकता है। अदरवाइज़ मार्केट जब तक इसके ऊपर है तो स्टॉप लॉस इतना नीचे का नहीं रहेगा, वो जब ब्रेक हो जाएगा तो मेरे ख्याल से स्टॉप लॉस लेवल इतना ही कंसिडर हम कर सकते हैं। एक थोड़ा सा उसके बाद हम व्यू देखेंगे, हो सकता है ट्वेंटी नाइन हंड्रेड या ट्वेंटी एट सेवेंटी के बीच में कहीं पर कोई स्टॉप लॉस रहे, तो इसके ऊपर जैसे जैसे मार्केट अपने आप को होल्ड करेगा वो किस तरीके से करता है उस पर हमारी एक नज़र बनी रहेगी। अक्टूबर स्टार्ट हो चुका है, हो सकता है मैं देखिए मैंने अपने लास्ट वीडियोस में भी ये बताया था Crude Oil के कि मैं एक अच्छी तेज़ी देखूंगा अक्टूबर में, आ, अगर थोड़े से भी एक अपवर्ड ट्रेंड के इंडिकेशन आने लगे सामने तो ये तेज़ी Crude Oil को लगभग 4000 के लेवल पे भी पहुंचा सकती है। अभी 3000 के आसपास ये है, 4000 में इतना बड़ा खैर कोई होल्ड नहीं करेगा, पर अगर हमारे सामने एक ट्रेंड रहता है तो हमारे लिए ट्रेड करना काफ़ी ज़्यादा इजी हो जाता है कि हम किस डायरेक्शन में ट्रेड करें। ट्रेड हम जो ऑब्वियसली जो लेंगे वो हम बाइंग का लेंगे, क्योंकि हमारा माइंड एक चीज़ को लेकर तो क्लियर है जो हमारे लिए हमारे लिए सबसे पहली चीज़ है कि ट्रेंड कहाँ का है, बाइंग का है, सेलिंग का है। तो ट्रेंड अगर बाइंग का होगा, हम जितने ट्रेड्स लेंगे 4000 तक जाने पर वो हम सारे के सारे बाइंग के लेंगे। उसमें हम देखते रहेंगे कि करेक्शन आई, हमें ख़रीदना चाहिए या वेट करना चाहिए, वो एक अलग चीज़ रहेगी। पर हमारा जो व्यू होगा वो एक over a period of time वो काफ़ी क्लियर होगा। तो इसलिए मैं आपको कह रहा हूँ कि Crude Oil में अगर इस प्राइस के ऊपर मार्केट थोड़ा सा सस्टेन करने की कोशिश करता है तो आप इसमें पहली चीज़ सेलिंग का बिल्कुल व्यू ना बना के रखें। मार्केट में तेज़ी आ सकती है, तेज़ी काफ़ी तेज़ आ सकती है। तो ये था मेरा Crude Oil पे अभी का वीडियो। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें, बने रहें मेरे साथ, देखते रहिए Market Report. धन्यवाद।